हेलो फेंड्स मेरा नाम है नितीष शर्मा और आज हम एक्सरसाइज 1.4 करने जा रही है और इसमें कोई एक्जांपल नहीं है तो यहीं पर आपका चैप्टर है जो फर्स्ट कतम हो जाएगा तो एक्सरसाइज 1.4 का क्योशन नमबर 1 करते हैं क्योशन नमबर 1 जिसमें हम बोल विदाउट एक्टवार्स कर फॉर्म्ट दालोंगढ़ना जा नहीं करना है या दे सेंटिंटाल इसमेंoded क्रपेंशर thrivingi जैसे मैं 17 by 18 में पास तो इसको मैं लॉंग डिविजिन से करूंगा 8 to the 16 10 8 बंदा डेसिमल आएगा क्योंकि उपर कुछ है नहीं तो कहरे लिए जीरो बीचे आगया 20 8 to the 16 8 to the 16 40 यहां पर 1 जीरो जीरो आ गया है यहां पर टमिनेट हो गया है तो यह कैसा डेसिमल एकसमेंशन पर यह कैसा है टर्मिनेटिंटिंग डेसिबल एकसमेंशन अब नोव Mireयल गोर होता at 20 को 6 से डिवैड गहता हो ने हुआ हुआ है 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 तो यह क्या रहा है यह बार बार में ऐसे ही सो और पीट होता रहेगा तो यह कैसा है तो यह मेजर डिफ्रेंस था बवनों का जो मतलब था उसमें अब देखिए इसके अफिर्शन में क्या करना है उसके अकोडिल चलते हैं तो देखिए फर्स्ट पार्ट फर्स्ट पार्ट बोला गया है थर्टीन वाई 3125 ठीक है तो यह दिया गया है तर्टीन वाई 3125 तो इसमें अब यह करना है फिंद इसमें हमें अब लोगे से को यह कैसे कि तरीके शे करना है जिस जो डिणूमिनेटर वह लिद्रूमिनेटर अघर उसका प्राहिव laws factorization करते हैं ठीक है ठीक है denominator का प्राहिव Fed femization करते है और उसमें आता है 2 की power M into 5 की power M आ सकता है और 2 की power M into 5 की power N आ सकता है और सिर्फ 2 की power M और सिर्फ 5 की power N अघर इन में से कुछ भी है इन चारो चीजों में से, तो वो क्या है, टर्मिनेटी है नहीं, तो नोन टर्मिनेटी रिपीटी है, तो अब इसका जया करेंगे, प्राहिम फेक्टराइजेशन, 3,1,2,5, लास्ट में 5 पर 5 पर जाएगा, 5,6 दा 30, 5,2 दा, 5,5 दा, 5,1 दा 5, 5,5 दा 25, 5 दा, तो इसको कैसे लिखा जाएगा, 13 by 1,2,3,4,5, 5 की पावर 5, तो निचे, डिनोमिनेटर भी क्या आए, 5 की पावर M आया है, तो ये क्या है, तो रूं पावर जाएशन, तो रूं पैक्टराइशन, ओ दिनोमिनेटर, तो ये क्या सा है, तो तो पावर M, तो ये कैसा है, इस तरीके से करने हैं अब हम सेगेंड पार्ट करते हैं सेगेंड पार्ट में है सेवंटीन बाई एट है सेवंटीन बाई एट लेकिन वह दूसरा तरीका था हम यहां पे और कुछ पढ़ रहे हैं इसमें गया आएगा 17 वाई टू की पावर 3 इसमें 2 की पावर M आ गया तो यही चाहिए या तो 5 की पावर कुछ हो या पिर 2 की पावर संथिंग हो इन के अलागा कुछ भी होगा मतलब यह दोनों और इन के अलागा और भी कोई नंबर हो तो भी वह नॉन टर्मिनिटिंग होगा तो यह पाट नंबर सेगें था स्क्रीन शोट लें लिए अगर आपको लेना हो तो उसके बाद नेक्स पार्ट करेंगे तो देखें थर्ड पाट थर्ड पार्ट में है 64 x 455 तो कुछ नहीं ट्राइंट ट्राइंट ट्राइशन ट्रेएंगे 455 का 59 ता 5 अब किस पे जाए गई थ्री पे थ्री पे नहीं जाए 7 तो इसमें देखिए 64 x 5 x 7 x 13 ठीक है तो इसका जो डिनोंगेटर है उसमें क्या है 5 तो है लेकिन 5 की पावर वर्माद सकते हैं लेकि उसके अलावा और भी कुछ है नहीं सेहन है 13 है तो यह कह है तो यह टूनार वार्माद सकते हैंट अज़्यूजर्य है फ्री के ढविए 4 तो तो यह ट्या वर्माद मदाद यह टूर बड़ टो यह टूर लेकिन 1 तो यहाद धजय का। 64 by 455 is non-terminating तो यह कैसा है non-terminating है कि एफ फॉर्थ पार्ट 15 by 1600 तो कुछ नहीं 60 है लड़ का आपना इंफेक्टराजिशन करें लिया 15 by 2 की पावर 1, 2, 3, 4, 5, 6 2 की पावर 6 इंटो 5 की पावर 2 तो यह बाला हो गया 2 की पावर M और 5 की पावर M ठीक है तो दिनोमिनेटर फॉर्थ फॉर्म फॉर्म पावर M तो यह बाला हो यह बाला है 5 की पावर M तैरफॉर 15 by 16 हैंडर is terminating तो यह कैसा है terminating है terminating अरहिंग की था हम एक्पावर नेगी पावर suprem नहीं सिंचेट, तो यह पार्लिशोत लिए लिए उसके बाद havens next part करेंगी पार्ट नंबर फिर्थ फिर्थ में बोला गया है ट्वर्टी नाइन बाई ट्री फॉर्टी तो थ्री फॉर्टी का प्राइम फेक्टराइजिशन करते हैं शेयान पे जाएगा फॉर्टी नाइन बाई सेवन की पावर थ्री ठीक है प्राइम प्राइम फेक्टराइजिशन ओफ दिनॉमिनेटर अब डॉसेंट कंटेन 2 की पावर एम और 5 की पावर एम देर्फोर 29 बाई 343 is non-terminating तो कभी भी टर्मिनेट नहीं है ठीक है अब पार्ट नंबर 6 करते हैं पावर नंबर 6 23 अपन 2 की पावर 3 और 5 की पावर 2 तो की पावर एम इंटो 5 की पावर एम देर्फोर 23 बाई 2 की पावर 3 5 की पावर 2 गया तुप अधिर्फोर 2 की पावर 2 की पावर 2 की पावर 2 की पावर 3 की पावर 2 की पावर 2 जाय वीक्ति है बाई तो देखिए इसमें क्या है 2 भी है सान 5 भी है लेकिन एक अलग नंबर होड़ा गया अधर दें the denominator contain other than number 2 key power m into 50 power m, then therefore, 129 by 2 key power 2, 50 power 7 and senior 10 power 5 is a कि नॉन डर्मिलेटिम क्या है यह है कि नॉन डर्मिलेटिम है ठीक है तो यह पार्ट नमबर 7 था एक बार सके छोट ले लिजिए उसके बाद हम आंके के पार्ट करेंगे इसके हुआ अंगया है जितानो, खसा बारिक है यह पार्ट था छागी है सिए से ठीक से थ sam तो लेकिए इसका जो 6 x 3 x 2 5 आए गा तो इसमें दूनुगेटर अंटें नंबर अधर देन 5 की पावर म और 2 की पावर में देर्फोर 6 x 15 इस नॉनुटर्मियादिव इसा है नॉनुटर्मियादिव नेक्स्ट नाइन्थ पाट करते हैं 35 x 50 तो 50 का प्राइं ट्राइशन 25 5 5 आए बना तो 35 x 2 की पावर 1 और 5 की पावर 2 देर्फोर देर्फोर इसंद का तो 50 टिर्मियादिब этих इस थी पावर 2 की पावर 1 गढ़ा तो ये कैसा आ गया हमारे आपक्नाऄ पास के तो के आइन9 या लाश्ट पर्ट ीसे नमर फिर्स्ट का 77 भाई 210 210 का time factorization 2 ऍो नो 2,2 0 था,25 था 5,2 था 5 भृणट अब जाए ें 37 था 7,1 था 7 थो 77 comprised 2 था थो तो इजे शारे नंबर आवे हैं, तो प्राइम फेक्टरिजेशन, तो दिनोमिनेंटर कॉंटेंट नंबर अधर देन तू की पावर थैंट तो इजे शारे नंबर आवे हैं, तो यह कीशन नंबर परस्ता आओएंट नंबर सेक्ट करेंगे यह वैस्नि के जयुत है तचैनल, चर्ट्रम मौपड़के का फिह बब्सक्राइब कर दो दो id p essasटת 2nd शीर मौपड़के का अचुरा अचलाये कि और ठीकिन दीन श्यवेशन लिग प्रफ लिख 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 लोगा डिखाविजरा था हुओ बुष्लिम्हें डिखेशी लों इंकर रिख लो ता रुष्लिमॉ above which have terminating decimal expansion जिनका भी हमने terminating decimal expansion निकाला है उनका भी क्या बना है decimal expansion निकाला के निखा रहा है तो देखते हैं किस किस का फर्स्ट का आया था ट्रमिनिटी फर्स्ट में मारे पास था 13 by 3125 और भी यूजड़ आया था था ट्रमिनिटी फर्स्ट में मारे पास आया था था ca University तो इसमें मारी पास्तों तो इसको अब डेसिमल एक्समेंशन में लिखना है तो हम क्या करें कि जितनी आपर 5 की पावर है उतनी ही 2 की पावर से इसको मुल्टिप्लाई और डिवाइड कर देंगे तो आप देखें इनको एक्स्पाइड करते हैं 13 इंटू की पावर 5 बोलता है 32 और नीचे 5 और देखें हमें पता है कि जब ऐसे पावर सेम हो एकी पावर एम इंटू बी की पावर एम तो इनको ऐसे लिख सकते हैं इंटू बी की पावर फोल एम तो यह क्या हो जाएगा 5 इंटू 2 की पावर एम ठीक है और 13 को इससे मुल्टिप्लाई कर देते हैं 13 इंटू 26 तू कैरी 13 और दी बना जाएगा यह जाएगा 10 की पावर 5 416 10 की पावर 5 अब इसका डेसिमन लगा देगे 416 तो यह इसकी डेसिमन एक्सपेंशन हो जाएगी ठीक है तो इस त्रीके से करना है यह जो हमने अहली क्लासे में पढ़ा हुआ है वो यहां पर यूज हो रहा है यह एक्पोनेंट 10 पावर में पढ़ा था हमने क्लास एड़ किए तो अब हम सेगेंट पार्ट सब्सक्राइब करेंगे जिसमें हमें टर्मिनिटिंग आया था तो इसका जो फोन करने के लिए हम क्या करेंगे 5 की पावर 3 और 5 की पावर 3 क्योंकि यहां पर यह 2 है तो decimal expansion में convert करने लिए गए 17 इंटू 5 की पावर 3 होता है 125 यह हो जाएगा वही उसी तरीके ज़े 17 से multiply कर लेते हैं 17 फाइटी फाइटी फाइट कैरी 17 तू दा 34 और 8 40 तू 4 कैरी 21 और यह हो जाएगा 10 की पावर 3 2125 10 की पावर 3 यानि की यह हो जाएगा 2.125 ठीक है तो यह हमारा answer आजाएगा अब देखते हैं next जो हमने proof किया था वो क्या था third part था जो हमारा वो terminating नहीं था non-terminating का fourth part अब हमारा क्या था terminating था 15 by 16 एंटर fourth part 15 by 16 एंटर ठीक है इसमें क्या था हमारे पास 15 by 6 एंटर में 2 की पावर 6 एंट 5 की पावर 2 अब हमें देखिए यहां पे पावर है 6 हो यहां पे पावर है 2 तो हमें पावर को इक्वल करना है तो 5 की पावर 4 एंटर 5 की पावर 4 से मल्टिप्लाई 15 इंटर 5 की पावर 4 क्या हो जाएगा 6 25 नीचे अब देखिए 2 की पावर 6 और यह सेम तो पावर एंटर 5 की पावर 6 15 5 दा 75 7 कैरी 15 2 दा 30 37 3 कैरी 15 56 दा 90 ओर 3 9 3 7 5 यहा गया और यह हो जाएगा 2 इंटर 5 की पावर 6 9 3 7 5 10 की पावर 6 यानि की 9 3 7 5 तो यह हो जाएगा इसकी डेसिमल एक्पेंशन ठीक है यह फूर्थ पाट था इसके बाद जो फिफ्थ पाट था वो नोन टर्मिनिटिंग था तो उसको तो हमें नहीं करके निकाना है उसके बाद डेक्ट 6 पाट है जो हमारा टर्मिनिटिंग आएगा स्क्रिंट पाट था इसके बाद जो हमारा टर्मिनिटिंग आएगा 23 बाई 2 की पावर 3 और 5 की पावर 2 यह महरशा है तो इसको देखी यहां पर देखी पावर दोनों की अलगा लगा है तो एक पावर कम है तो एक पावर से मल्टिप्लाई 53 दा 15, 1 के 5 2 दा 10 और 1 निचो जाइगा 2 की पावर 3 इंटो 5 की पावर 3 115 2 इंटो 5 10 की पावर 3 0.115 तो यह हो जाए का डेशिमल एक्समेंस का नेक्स्ट जो हमारा ट्रमी डेटिंग आया था वो देखते हैं 3 35 ऐप 50 नाइन जो हमारा था है नहीं नेक्स्त कर लेका हम ओ 6th के बाद 7th तो नहीं था, 7th non-terminating था, 8th भी हमारा non-terminating था, प्योंकि उसमें 6 by 15 था, 3 over into 5 आया था, अब direct है 9th, 9th है जो last है, तो 35 by 50, 35 by 50 था हमारे पास, जिसमें हमारे पास इसका आया था, 35 by 2 into 5 की पावर 2, यह है था, ठीक है, तो अब देखें यहां पर 5 की पावर तो 2 है, लेकिं 2 की पावर तो सिर्फ एक ही है, तो 2 की पावर वे 2 पर देखते है, उपर हो जाएगा, 70 नीचे आ जाएगा, 2 की पावर 2 into 5 की पावर, 2 की पावर एड़ हो जाएगी, 70 by, 70 by यह हो गया, पैं की पावर 2 यानिकी 100, 0 से 0, 0.7, ठीक है, तो यह इसका अंसर हो जाएगा, 2 केशन आपका यहीं पर कतम होता है, अब केशन नंबर 3 करेंगे, केशन नंबर 3 स्टार्ट करते हैं, 1 पाट, बस्त पाट HERE में 43.123456789, यह दिया गया है, और इसमें बोला गया है कि हमें क्या करना है, यह रील नंबर दिये गया हमें बताना है कि यह रशन नंबर हैं या इरीशन नंबर हैं तो PYCY की फर्म में इनको को एक्सप्रेस करना है तो देखिए यह रिश्न नंबर है क्योंकि इसमें क्या है जो यह नंबर 12345679 यह यहां पर जाकर टर्मिनेट हो गया है तो यह क्या है इस नंबर यह नंबर इस बाइस बड़नेटीं अगनोह बीट नोन डिपीटिटिंगि दियर फोर इस नंबर इस तो यह कैसा नंबर है रिशनल नंबर है हमारे पार और पी बाई क्यों की फॉर्म है भी लिप देखें क्या है फॉर्टी थ्री पॉइंट 43.123456789 तो टैसिमा लटाएंगे तो यह क्या हो जाएगा पी बाई क्यों की फॉर्म हो जाएगा अब इस नंबर को चैक करते हैं इसमें देखिए के yönटी फ्वफ इस तरेकर च्रेंथ कि ऊंअ ट्रीके से यह वह जारी टॉस नंबर इस है क्यों तॉर्मिली अटरी मेटिंग ऊट्री थी टॉर्मियुअ है काहिं पर आव जात्राह idé को जाए जार्शं capitalism कि ए और दोर। नील मॉनं टरूर्मिल दोनंने इस नंबर इस इर्देश्णा नंबर तो यह नंबर कैसा नंबर है इर्देश्णा नंबर ठीक है तो आप बाट थर्ड करते हैं अच्छा नंबर दिया गया है वो टी त्री पॉइंट वन टू टी पॉर फाइव सिक्स सेवन इट नाइव इसके पर बार लगया है यह नंबर बार बार रिपीट हो रहा है तो पहले तो इसको लिखेंगे कि यह रिशनल हैं नहीं है तो देखिए इस नंबर इस नंबर इस रिपीटिंग एंड नो टर्मिलेटी देर्फोर इस नंबर इस रिशनल नंबर तो यह रिशनल नंबर है अब बात आती है इसको पी बाई क्यों के फॉर्म में लिखने की तो पहले इसको क्या करते हैं इस नंबर को अब हम क्या करेंगे जितने नंबर बाद यह रिपीट हो रहा है उतने मतलब उतने नंबर से इसको मुलिटिपलाई कर देगी दोने तरफ को देगे वन टू थ्री नहीं है टोटल तो इधर इधर भी इतने से यह हो जाएगा इंटू एक्स इकवल तू अब इसको भी करेंगे तो इसको करेंगे तो क्या हो अब आगे किसा जाएगा 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9.1 2 3 4 5 6 7 8 9 अब जो पहले वाले इक्वेशन थी उसमें से इसको माइनिस कर देंगे यह हमारा बार्थ है तो इक्वेशन वन फ्रॉम टू तो इधर क्या जाएगा वां जीरो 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 एक्स माइनस इक्वेल टू इधर आजाएगा 43 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ड़सलों यह रिपीट होड़ा है और इसमें से माइनस कर देंगे 43.123 4 5 6 7 8 9 बार्थ तो यह तो यहां से पुरा जीरो हो जाएगा इकर बचेगा जैसे मन तो आएगा इधर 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 बचेगा 6 4 7 6 5 4 3 2 1 4 3 गया गया इधर आजाएगा 9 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 X तो X क्या हो जाएगा 43 1 2 3 4 5 6 7 4 6 अपॉन यह जाएगे नीचे 9 9 तो यह पी बाई क्योंकि फॉह जोग हो गई ठीक है तो इन पार्ट नंबर 3 थ्री और यह पर आपकी एक्सरसाइज और यह चेप्टर खतम होता है तो फ्रेंड्स कैसे लगी यह वीडियो जुरूप्टाईएगा यहां पर आपका यह चेप्टर खतम होता है अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक सेक्षिन में टाइप कर सकते हैं तो उमीर कोशिश की जाएगी कि आपकी जो भी डाउट है उसको क्लेर किया जाए तो थैंक यू अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए वीडियो को और ज्यादर ज्यादा लाइक का बटन ज झाल